तो यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका है, देख सकते हो। और यहाँ पे हमारी जो flashing होना भी स्टार्ट हो चुकी है, देख सकते हो दोस्तों।
जिन जिनने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हमारा चैनल सर्च करेंगे और यहाँ पे हमारा देख सकते हो चैनल आ जाएगा, उस पर जाके रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे घंटी का बटन आएगा तो घंटी के बटन को ऑल नोटिफिकेशन में कर देना ताकि जो भी वीडियो डले, कोई भी पोस्ट आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देख सकते हो हमारे पास जो फ़ोन है itel का फ़ोन है। और चलिए itel का फ़ोन है, यहाँ पे हम बैक पैनल को खोल के इसका मॉडल दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हो I T five zero nine two model है इसका। तो यहाँ पे चलिए दोस्तों मैं फ़ोन को चालू करता हूँ। तो और यहाँ पे दोस्तों इस पर लगा हुआ है पिन लॉक। और जैसे कि दोस्तों आपके पास पिन लॉक पर आता है फ़ोन या बंद चालू हो रहा हो या itel में आके बंद हो जाता हो फ़ोन, तो ये सारे प्रॉब्लम एक फ्लैश करने से हो जाते हैं, ठीक। तो मेन चीज़ आज हम इसकी flashing करेंगे, वो कैसे करेंगे बताएंगे इस वीडियो की मदद से। तो दोस्तों आज हम इस फ़ोन की मेन flashing करने वाले हैं। पिन कोड तो आप भी हटा सकते हो, बहुत से ऑप्शन हैंगे पिन लॉक हटाने के। तो दोस्तों चलेंगे अब अपने लैपटॉप में, करेंगे इसकी flashing. और वीडियो अच्छा लगा तो हमारे हमारे चैनल को लास्ट में लाइक सब्सक्राइब जरूर करते जाना। तो चलिए चलते हैं अब अपने लैपटॉप की तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी firmware है। यहाँ पे राइट क्लिक करना है firmware में जाके, फिर ये एक्सट्रैक्ट here करना है। तो फाइल में लगा हुआ है पासवर्ड, तो मैं फाइल पे पासवर्ड डाल देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों टी कैपिटल है। तो यहाँ पे दोस्तों पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। यदि दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड नहीं लेगा तो ये टी के जो और इसके बीच में स्पेस है इसको अलग कर दूंगा स्पेस। तो देख सकते हो यहाँ पे फाइल का पासवर्ड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो यहाँ से ओके करूँगा। तो यहाँ पे पासवर्ड ले लिया है, देख सकते हो दोस्तों ये हमारी एक्सट्रैक्ट होने का डॉट पैक फाइल है। पैक फाइल होती है SPD टूल में फ्लैश। तो चलिए हम टूल के अंदर चलेंगे और यहाँ पे जैसे कि मैं आर ज़ीरो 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 वन को सिलेक्ट कर लेता हूँ वर्जन को, रिसर्च डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ और इसको कट करूँगा। और दोस्तों यहाँ से फाइल लोड होगी, यहाँ से फाइल को लोड करूँगा। और अब आपसे पूछ रहा है जहाँ आपकी फ़ाइल एक्सट्रैक्ट हो वहाँ की लोकेशन दे देना है, जैसे कि हमने किया था डेस्कटॉप पर। और ये pack file itel I T five zero nine two open कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो तीन एम बी की फ़ाइल है, तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता। यहाँ पे देख सकते हो लोड हो चुकी है। ये होता है इसका डाउनलोड का बटन। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट पर क्लिक करते हैं और तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो अभी भी इस पे लॉक लगा हुआ है, देख सकते हो ज़ीरो ज़ीरो करूँगा जैसे और ओके करूँगा तो इनकरेक्ट पासवर्ड कह रहा है। तो चलिए बैटरी निकाल के स्विच ऑफ करके बैटरी लगा देता हूँ इस पर और स्टार्ट पर क्लिक करूँगा। और इसका बूट की दोस्तों ये हैगा, कोशिश कर रहा हूँ वैसे तो मेरे हिसाब से यही है। तो चलिए इसको दबा के डाटा केबल इंसर्ट करता हूँ इस पर। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे यूएसबी नॉट रिकॉग्नाइज हो गया, फिर से ट्राई करूँगा। तो यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका है, देख सकते हो। और यहाँ पे हमारी जो flashing होना भी स्टार्ट हो चुकी है, देख सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पे flashing चल रही है दोस्तों, देख सकते हो। और ये सेट की IMEI वगैरह दिखा दी है। तो चलेंगे अब अपने सेट के तरफ। तो यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन हमारा कनेक्ट है दोस्तों। थोड़ा सा पोर्ट का इशू है हमारा, इसीलिए फ़ोन एक बार में कनेक्ट नहीं हुआ है दोस्तों। तो जैसे कि मैंने ऐसे रख दिया है फ़ोन, तो आप भी रख देना है, आपको भी रख देना फ़ोन। कभी-कभी दिक्कत कर जा कर जाता है, डिस्कनेक्ट होने के कारण डेड भी हो सकता है फ़ोन। तो दोस्तों देख सकते हो पास लिख के आ चुका है स्क्रीन में, फ्लैश हो चुका है। चलेंगे अब अपने यहाँ पे इसके तरफ, मोबाइल की तरफ, और बैटरी को निकाल के एक बार फिर से लगाते हैं और चलिए चालू करते हैं। बैटरी भी लो था हमारे फ़ोन का, तो चालू हो गया है दोस्तों फ़ोन, देख सकते हो। अब देखते हैं पास। तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी पासवर्ड नहीं मांगा है, पासवर्ड लॉक हट चुका है। तो सेटअप करूँगा इसका। तो दोस्तों देख सकते हो सेटअप हो चुका है। तो कितना आसान था इसकी flashing करना। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको काफ़ी मदद मिलेगी इस मॉडल पे flashing करने में, यदि आपके पास कभी ऐसा हैंडसेट आता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना और थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।